चलिए दोस्तों, मैंने आप सभी लोगों को बताया था कि ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी की ओर से जो रीशेड्यूल Program List Jari किया गया है B A B S C B com part two वाले स्टूडेंट के लिए, उसके बारे में मैंने बताया था कि सारा डिटेल में जानकारी आप सभी लोग को एक वीडियो में दूंगा। दोस्तों वो वीडियो लेके मैं आज आ चुका हूँ। इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा, जो भी जानकारी है हिंदी में बताऊंगा और साथ ही दोस्तों ऐसा समझा दूंगा कि आपका कौन सा पेपर किस डेट को हो रहा है, सारा चीज़ समझ जाइएगा। तो दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। चलिए सबसे पहले मैं बता दूं तो इस बार पार्ट टू में चालीस केंद्र बनाया गया है ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी की ओर से, जिसमें पार्ट टू ऑनर्स की परीक्षा होनी है पच्चीस नवंबर से। तो चलिए दोस्तों, क्या है सारा जानकारी मैं आप सभी लोग को यहाँ पे शेयर करने वाला हूँ। तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आप सभी लोग को बता दूं, चालीस केंद्रों पर इस बार डिग्री पार्ट टू ऑनर्स की परीक्षा हो रही है। सबसे पहले बात करूं ऑनर्स पेपर की जो तिथि है वो पच्चीस से स्टार्ट हो जाएगी, पाँच तक चलेगी। प्रथम पाली में यहाँ पे ग्रुप दिए गए हैं, ग्रुप और साथ ही द्वितीय पाली में भी ग्रुप दिए गए हैं। कौन सा ग्रुप में क्या है मैंने आप सभी लोग को पिछले वीडियो में समझाया था, फिर से इस वीडियो में आप सभी लोग को सटीक में समझाने वाला हूँ। दोस्तों ये पेपर का स्क्रीनशॉट है, तो अगर ये आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसे मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग इसे भी पढ़ लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम आ चुके हैं reschedule counselling B A B S C B com part two honours और सब्सिडी के प्रोग्राम लिस्ट पे। तो सबसे पहले मैं आप सभी लोग को यहाँ पे बताने वाला हूँ आपका कॉलेज और सेंटर, आपका कौन सा कॉलेज है और किस सेंटर में आपको एग्ज़ाम दे, देने के लिए जाना है, ये आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी के द्वारा ये पीडीएफ जारी किया गया है। जैसे कि मैंने पिछले भी वीडियो में इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया था, आप लोग वहां से डाउनलोड कर लिए होंगे। तो चलिए दोस्तों, आपको यहाँ पे मैं स्टेप बाय स्टेप समझाने वाला हूँ। सीएम साइंस कॉलेज दरभंगा, दोस्तों ये तीनों जो कॉलेज देख रहे हैं, एमआरएम कॉलेज, साथ ही जेके कॉलेज, जेडी कॉलेज, ये तीनों कॉलेज का जो भी स्टूडेंट हैं, छात्र हैं, छात्र हैं, उनको सीएम साइंस कॉलेज दरभंगा में उनको एग्ज़ाम देना जाना होगा। चलिए दोस्तों, उसी प्रकार से आप यहाँ देख सकते हैं दो नंबर में कॉलेज दिया गया है M L S M college Darbhanga, जिसमें दोस्तों दो कॉलेज है। तो ये दो कॉलेज के स्टूडेंट को यहाँ पे जाके एग्ज़ाम देना पड़ेगा। उसी प्रकार से दोस्तों सारा कॉलेज दिया गया है। मैंने पिछले वीडियो में बताया था, लेकिन वहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट ने नहीं समझ पाया, तो हमने सोचा कि क्यों ना एक ऐसा वीडियो बना दिया जाए जिसमें सारा स्टूडेंट समझ जाएंगे।
उसी प्रकार दोस्तों आप देख सकते हैं समस्तीपुर कॉलेज समस्तीपुर के जितने भी स्टूडेंट होंगे उनको आर एन आर कॉलेज समस्तीपुर जाके एग्जाम देना होगा। साथ ही दोस्तों एक और कॉलेज का इसमें अटैचमेंट किया गया है, यानी जोड़ा गया है। तो दो या तीन कॉलेज का एक सेंटर बनाया गया है जो कि आप लोग को अपने कॉलेज पे जाके साथ ही आप लोग को एग्ज़ाम देना है। तो जो आपका यहाँ पे कॉलेज है और उस कॉलेज का जहाँ भी सेंटर दिया गया है वहाँ जाके आप लोग को एग्ज़ाम देना होगा। चलिए मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ समस्तीपुर कॉलेज समस्तीपुर ये सेंटर रहा, इसमें आर एन आर कॉलेज के स्टूडेंट को जाके एग्ज़ाम देना पड़ेगा समस्तीपुर कॉलेज समस्तीपुर में। उसी प्रकार वोमेन साइंस कॉलेज का भी जाके देना पड़ेगा स्टूडेंट को, साथ ही संत कबीर के भी स्टूडेंट को जाके समस्तीपुर कॉलेज समस्तीपुर में एग्ज़ाम देना होगा। दोस्तों इस प्रकार से आप लोग अपना कॉलेज का देख लीजिएगा, आपका कॉलेज कहाँ एग्ज़ाम ले रहा है तो ये प्लीज़ देख लीजिएगा आप लोग। और इसका मैं भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा पीडीएफ का, तो आप लोग इसे भी डाउनलोड कर लीजिएगा। वैसे तो अगर आप वेबसाइट पर विजिट करते होंगे तो आप लोग तो डाउनलोड कर ही लिए होंगे, या ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी के official website L N M U university dot in पे गए होंगे, वहाँ से भी डाउनलोड कर लिए होंगे, या एक और ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट है L N M U dot A C dot in, उस पर भी आप लोग जाके डाउनलोड कर सकते हैं। जितना भी नोटिफिकेशन आता है आप सभी लोग को वहीं देखने को मिलेगा। चलिए दोस्तों मैंने ये बात कर लिया था कल ग्रुप के बारे में, लेकिन फिर से मैं आज आप सभी लोग को बता देना चाहता हूँ। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहली नंबर सीरियल वाइज दिया गया है, उसके बाद ग्रुप दर्शाया गया है। इसके बाद दोस्तों आपका जो भी सब्जेक्ट है वो ग्रुप के माध्यम से यहाँ पे बताया गया है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ग्रुप ए में आपका पॉलिटिकल साइंस साथ ही केमिस्ट्री है। तो जिन बंदे का यहाँ पे ग्रुप ए में पॉलिटिकल साइंस और केमिस्ट्री होगा उस स्टूडेंट को, यानी आप यहाँ पे देख सकते हैं पच्चीस ग्यारह दो हज़ार बीस, पच्चीस नवंबर दो हज़ार बीस को ग्रुप ए वाले स्टूडेंट को पेपर नंबर थर्ड यानी जिनका ऑनर्स पेपर होगा उन स्टूडेंट को साढ़े नौ बजे आपको अपने कॉलेज के सेंटर पे चले जाना है एग्जाम देने के लिए। तो दोस्तों इस प्रकार से ग्रुप यहाँ ए दिया गया है। उसी के सामने सेकेंड सिटिंग में आप बात करेंगे तो यहाँ पे ग्रुप बी। तो दोस्तों जिस स्टूडेंट को ग्रुप बी में जैसे हिंदी, उर्दू, संस्कृत यानी इन सब्जेक्ट के जो भी स्टूडेंट ऑनर्स सब्जेक्ट लिए होंगे तो उन स्टूडेंट को group B paper number third जो कि आपका डेढ़ बजे यानी सेकेंड सिटिंग में होगा। इस प्रकार से सभी स्टूडेंट का यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिए, ग्रुप बी देख लीजिए, सी देख लीजिए, डी देख लीजिए, ई देखिए, एफ देखिए। तो यहाँ पे जिस भी स्टूडेंट, जैसे कि कॉमर्स वाले स्टूडेंट है, मैथमेटिक्स हुआ, म्यूजिक हुआ, इसके बाद मैथिली हुआ, ये सभी जो स्टूडेंट है ये ग्रुप सी में है। तो आपको देखना है कि नीचे ग्रुप सी वाला के एग्जाम कब होने जा रहा है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ना ग्रुप सी, तो अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार बीस यानी अट्ठाईस नवंबर को आप लोग का एग्जाम होने जा रहा है ग्रुप डी वाले, ग्रुप सी वाले स्टूडेंट का। तो इन स्टूडेंट को किस दिन जाना है, तो आप लोग को 28 नवंबर को जाना है एग्जाम देने के लिए, वो भी फर्स्ट सिटिंग में। तो आप देख लेंगे कि आपका कॉलेज का जो लिस्ट है उसमें देख लीजिएगा कि आपका कॉलेज सेंटर कहाँ दिया गया है।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जिन बंदे का सब्सिडरी पेपर है उनका यहाँ पे दिया गया है। तो आप लोग ऑनर्स पेपर तो समझ गए हैं, अब मैं सब्सिडरी पेपर समझाने का कोशिश करता हूँ, आप लोग ज़रूर समझ जाइएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे सबसे पहली बात करूँगा, यहाँ पे फर्स्ट सिटिंग दिया गया है, सेकेंड सिटिंग दिया गया है, यहाँ पे एग्ज़ाम डेट दिया गया है। तो 7 दिसंबर 2020 को जिन स्टूडेंट का, जो स्टूडेंट साइंस और कॉमर्स के हैं तो उनको एम बी मैथिली यानी 50 नंबर का जो मैथिली, जो जिन स्टूडेंट का होगा मैथिली, इंग्लिश हो या उर्दू या बंगाली या नेपाली, उन स्टूडेंट को जिनका ऑनर्स सब्जेक्ट सॉरी सब, जिनका सब्सिडी होगा पेपर, तो उनका लैंग्वेज पेपर आप लोग को फर्स्ट सिटिंग में लिया जाएगा। उसी प्रकार से जो स्टूडेंट का आरबी हिंदी होगा और साथ ही म्यूजिक, और इसके बाद आप लोग का जो भी सब्सिडी पेपर है वो सेकेंड सिटिंग में होगा। इधर 50 मार्क्स वाले स्टूडेंट का हो रहा है, इधर 100 मार्क्स वाले स्टूडेंट का हो रहा है। तो वैसे तो आप लोग का एडमिट कार्ड भी जारी किया जाएगा, तो आप लोग समझ जाइएगा। तो चलिए चलिए मैं यहाँ पे थोड़ा और समझा देता हूँ। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं 10/12/2020 को, यानी 10 अक्टूबर को, सॉरी 10 दिसंबर को जो आपका एग्जाम होने वाला है साइकोलॉजी सब्सिडी जनरल सब्जेक्ट का। उसी प्रकार सेकेंड सिटिंग में जो स्टूडेंट का यहाँ पे इनका जिनका जो पेपर होगा, जैसे कि थ्योरी एंड फाइनेंशियल, इसी प्रकार से दोस्तों जिनका जो पेपर है वो अपना सब्सिडी पेपर देखे जाएंगे। तो सबसे पहले तो मैं आप सब लोग को यहाँ पे समझा दूँ, तो अगर आप लोग इस बार एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आपका जो ऑनर्स पेपर है इसी ऑनर्स पेपर में आपको थ्योरी एग्ज़ाम लिया जाएगा। इसके बाद बाद बाकी आपका जितना भी पेपर सब्सिडी होगा उसमें आप लोग का यहाँ पे ऑब्जेक्टिव टाइप बेसिस क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आपको सवाल यानी एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसमें आपको 4 ऑप्शन देखने को मिलेंगे। उस 4 ऑप्शन में से एक ऑप्शन को आपको यहाँ पे कलर करना पड़ेगा ऑनर सीट पे। इसके बाद दोस्तों मैं बात करता हूँ आप लोग का लैंग्वेज जो सब्जेक्ट है वो मैंने पहले भी वीडियो में कितना वीडियो में बता दिया हूँ। तो आप लोग का जो लैंग्वेज सब्जेक्ट है उसमें भी आप लोग का यहाँ पे 1 मार्क्स क्वेश्चन आने वाला है। तो दोस्तों ये था कुछ इन्फॉर्मेशन, और अगर आप लोग समझ गए होंगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अभी भी किसी प्रकार का डाउट है तो आप लोग नीचे कमेंट कर दीजिएगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय।